12th के एग्जाम अब कैंसल्ड हैं। अब हम क्या करें सर, कैसे आगे जाएँगे, क्या होगा? एक हमारा स्टूडेंट है राम, जो कि बहुत दुखी है, बहुत परेशान है, इतनी सारी मेहनत करी थी, इतनी सारी प्लानिंग करी थी, सर अब आगे क्या होगा, कैसे हम आगे बढ़ेंगे, कैसे वो मेरा गोल मुझे मिलेगा जो मैंने प्लान किया था। एक हमारा स्टूडेंट है श्याम, जो कि बहुत ही नटखट है, पर आज बहुत खुश है कि सर चलो एग्जाम कैंसिल हुए सर, मेरी तो इतनी अच्छी तैयारी नहीं थी सर, अब ये कैंसिल हुए, अब जो होगा आगे वो देखा जाएगा। और एक है हमारे इन दोनों के, राम के और श्याम के माता-पिता, जो बहुत ही दुखी हैं और अब ये सोच रहे हैं कि नेक्स्ट स्टेप्स क्या होने चाहिए। अगर आप राम हैं या श्याम हैं या उनके माता-पिता हैं तो ये वीडियो आपके लिए। Before we go further, let me introduce myself. My name is Pankaj Dhingra and I'm a qualified chartered accountant and CPA from US, and not to forget, I am a proud Fintramer. ये समस्या बहुत सारे बच्चों की है और बहुत सारे पेरेंट्स की है और हमारे पास बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं इन टर्म्स ऑफ सर अब क्या करना है, कैसे करना है और अब हम कब कर सकते हैं जो हम करना चाहते थे। That is the reason, my friend, we thought let us make this video to really give you some perspective that may help you in terms of deciding your future course of action. सबसे पहली बात, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो बच्चों के लिए जाननी और ऑफ कोर्स पेरेंट्स के लिए भी जाननी कहीं ना कहीं, वो ये है बच्चे कि अब हमें क्या करना है। और सबसे पहली चीज जो हम सबको करनी है वो ये करना है कि हमें इस सिचुएशन को एक्सेप्ट करना है। क्रिब करने से, डीमोटिवेट होने से या बहुत ज्यादा इस पे विचार करने से कुछ भी मिलने वाला किसी को भी नहीं है। The situation is like that, that has really warranted this action that has been done, और इसको हमें पोलाइटली, स्मार्टली, मैच्योरली एक्सेप्ट करना है और आगे बढ़ना है। शौक तो बहुत सारे लगेंगे बच्चों, जब हम एग्जाम देने जाते हैं ना तो वहां भी एक झटका लगता है, वहां भी एक हमें शौक लगता है in terms of when we see the exam. But जो बच्चा फ्लाइंग कलर्स के साथ सामने आता है वो वही बच्चा होता है जो उस झटके को ले लेता है, कंज्यूम कर लेता है और आगे बढ़ चलता है। And that is what we really need to do now. हमें भी इस शॉक को, इस इवेंट को एक पॉजिटिव वे में कंज्यूम करना है और आगे बढ़ना है। इसके ऊपर बहुत ज्यादा मंथन करने से, बहुत ज्यादा क्रिब करने से, इतने सारे वीडियोस देखने से in terms of you know what has happened, why it has happened and so on so forth, and of course इतनी सारी चैट करने से, इतने सारे लोगों से बात करने से हमें कुछ भी मिलने वाला नहीं है। एक ही चीज हमें कंज्यूम करनी जरूरी है, whatever has happened would is happened to everyone, and whosoever will take the front seat now, who will just bear this shock, will be gonna be ahead in the competition. और मुझे वो चीज को बिल्कुल नहीं भूलना है।
सबसे पहली चीज जो मैंने कहा, शॉक को एब्जॉर्ब करो। सेकंड चीज जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, वो है कि अब हमें आगे की प्लानिंग अभी से शुरू करनी है और उसके लिए सबसे पहला स्टेप है let's go back to your original plan. जो भी क्लास 12th के बच्चे हैं उन्होंने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्लान किया हुआ था, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उनकी प्लानिंग चल रही थी, चाहे वो उनकी चार्टर्ड अकाउंटेंसी हो, चाहे वो उनकी सीएमए हो, चाहे वो उनकी सीएस हो, चाहे वो उनकी एमबीए हो, चाहे वो उनका बीकॉम हो, चाहे वो उनका कुछ भी हो, उन्होंने कुछ ना कुछ कैसे ना कैसे प्लानिंग कर रखी थी या वो कर रहे थे। सबसे पहली चीज बच्चे, इररिस्पेक्टिव ऑफ एग्जाम नहीं हो रहे या रिजल्ट कैसे आएँगे, कितने आएँगे, किस तरह से उसकी काउंटिंग होगी, किस तरह से उसकी असेसमेंट होगी, कौन उसको कैसे असेस करेगा, कैसे एक्सेप्ट करेगा, ये सब कुछ याद करे बिना, सब कुछ भूल के हमें सोचना है कि हमारे अब नेक्स्ट स्टेप्स वही होने चाहिए जो हमारा ओरिजिनल प्लान था। अगर मैंने प्लान किया था कि मुझे चार्टर्ड अकाउंटेंसी शुरू करनी है, तो अब आपको डटना है ये सोचने के लिए कि वो कैसे शुरू हो सकती है, उसका प्रोसेस क्या रहेगा, वो इंस्टीट्यूट क्या सोच रहा है, कैसे सोच रहा है, क्या से प्रोसीड कर रहा है, and so on so forth. Go back to your original plan my friend, super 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 important, because जब आप ओरिजिनल प्लान पे वापस जाओगे आप डायरेक्शनली चीजें ढूंढना शुरू हो जाओगे कि मैं आगे कैसे मूव करूँ, किस तरह से मैं आगे जा सकता हूँ, क्या मेरे एवेन्यूज अवेलेबल हैं। अगर मेरे को पता है मेरी डायरेक्शन ये है तो आपको रास्ता जरूर मिलेगा बच्चे। आपने इस पूरे प्रोसेस में उस ओरिजिनल प्लान को नहीं भूलना है, उसको वैसे ही कंटिन्यू करो जैसे आप उसे नॉर्मली करते अगर आपका रिजल्ट आता और आपके नंबर्स आते। नंबर वन, आपने ओरिजिनल प्लान पे वापस जाना है। अब नंबर टू क्या है? नंबर टू है बच्चे, जो बहुत सारे बच्चे ये सोच के अब घबराएँगे कि सर जो मेरा ओरिजिनल प्लान था वो अब रहा ही नहीं, बिकॉज किसी भी कारण से जो मेरे स्टेप्स होने चाहिए थे या जो मैंने प्लान किया हुआ था वो अब पॉसिबल नहीं है, बिकॉज वो इंस्टीट्यूट ऐसे नहीं कर रहा है, वैसे नहीं कर रहा है, ये एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, एंड व्हाट नॉट. तो अब मैं क्या करूँ? मेरा सजेशन उसमें रहेगा बच्चे कि ओरिजिनल प्लान तो ओरिजिनल प्लान की तरह रखो और उसको आप कंटिन्यू स्ट्राइव करते रहो वो करने की। But now is the time to create an alternate plan my friend. मैं एग्जाम्पल देके बात करता हूँ, ये और भी अच्छा रहेगा। मान लेते हैं आपने एक्स क्वालिफिकेशन के बारे में सोच रखा था या एक्स कॉलेज के बारे में सोच रखा था कि आप वहाँ जाएँगे और उसको, उसके अंदर जाके एडमिशन लेंगे एंड व्हाट नॉट. बट अब किसी कारणवश वो प्लान डिले हो गया या वो plan at this point in time visible नहीं है या क्लियर नहीं है in terms of how can you do what you can do at this point in time, तो आपके लिए एक ऑल्टरनेट प्लान क्रिएट करना जरूरी है कि अगर ये नहीं हुआ किसी भी कारण से, अगर मुझे कॉलेज में एडमिशन नहीं मिला किसी भी कारण से, अगर मेरे को ये प्रोफेशनल कोर्स करने का मौका नहीं मिला किसी भी कारण से, तो मेरे पास ऑल्टरनेट क्या अवेलेबल है। You have to have an alternative plan कि चलो ये नहीं तो ये मेरे पास नेक्स्ट बेस्ट ऑल्टरनेटिव है। You remember what we have learned in economics, the opportunity cost, the cost of next best alternative. We have to think about the next best alternative here कि हमारे पास नेक्स्ट ऑल्टरनेट ऑप्शन जो सबसे बेस्ट है वो क्या अवेलेबल है। जिस दिन आप वो ढूंढना शुरू करोगे बच्चे, वो जरूर मिलेगी। वी थिंक दैट कोई नहीं है। अगर आप बैक ऑफ द सीट बैठ के सोचो कि क्या मेरे पास कोई ऑप्शन है, तो शायद मन बोलता है कि कुछ नहीं है, बट ऐसा नहीं है बच्चे। अगर आप डायरेक्शनली उसकी तरफ सोचो और उसकी तरफ बढ़ने की कोशिश करो तो आपको दिखेगा कि एक नहीं तीन ऑप्शन और भी हैं जो आप ले सकते हो। और वो ऑप्शन इस सिनेरियो में, इस कोविड के सिनेरियो में, इस सिनेरियो में जहां पे एग्जाम नहीं हो सकते हैं, जहां पे मेरी क्लासेस नहीं हो सकती हैं, उसमें भी अवेलेबल होंगे। मैं एक अपॉर्चुनिटी इस वीडियो के एंड में डिस्कस करने वाला हूं जो मुझे लगता है commerce के बच्चों के लिए एक बहुत अच्छी और बड़ी अपॉर्चुनिटी है। आप उसके बारे में भी सुनिए, उसके बारे में भी सोचिए। अब आते हैं मेरे उन बच्चों के लिए जो बच्चों के पास प्लान ही नहीं था, जिनके पास ओरिजिनल प्लान नहीं था। सर ऑल्टरनेट प्लान तो छोड़ दो सर, ओरिजिनल ही नहीं था, अभी तो हम खुद ही मंथन में थे सर, अभी तो हम खुद ही डिस्कशंस में थे सर, हमारे पास तो at this point in time कोई गोल नहीं था सर, हम तो खुद ही उसकी तरफ बढ़ने के लिए रास्ते सोच रहे थे। तो उन बच्चों के लिए भी मेरे पास एक रास्ता है। बच्चों आपको एक चीज इमीडिएटली शुरू कर देनी है, वो है बच्चे रिसर्च। रिसर्च जो आपके इंटरेस्ट एरिया को, आपके इंटरेस्ट स्पेसिफिक जॉब्स को एड्रेस करे। अगर आपका इंटरेस्ट, एग्जाम्पल देके बात करते हैं फिर दोबारा से, अगर मैं एक स्टूडेंट हूं और मेरा interest in all probable circumstances financial analysis में है, अकाउंटिंग में नहीं है फॉर व्हाट एवर रीजन, तो मुझे आज से ही सोचना है कि मुझे वहां जाने के लिए क्या करना है। उसकी रिसर्च आपको आज से शुरू करनी पड़ेगी। आपको आज डिसाइड करना पड़ेगा कि कौन से ऐसे कोर्सेज हैं जो मुझे इस डायरेक्शन में लेके जाते हैं, और ऑफ कोर्स उन कोर्सेज को करने में मेरा रुझान भी है या नहीं। अगर रुझान है तो मैं उसको कैसे कर सकता हूं, इससे रिलेटेड मेरे पास कौन-कौन से कॉलेजेस अवेलेबल हैं, कौन-कौन सी अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं, क्या उन्हें करूं ना करूं, कैसे करूं, कितना खर्चा होगा, कितना टाइम लगेगा एंड व्हाट नॉट. उसकी रिसर्च बच्चे आज से शुरू करनी है। रिसर्च करने के लिए आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल हैं, बहुत सारे एवेन्यूज अवेलेबल हैं, चाहे वो इंटरनेट हो बच्चे, चाहे वो बहुत सारे ग्रुप्स हों, चाहे वो सोशल मीडिया हो, आज बहुत सपोर्ट Students के लिए अवेलेबल है।
आप हमारे तक भी पहुंच सकते हैं। हमारा अपना स्पेसिफिक डिस्कशन फोरम है जिस पे बहुत सारे 12th के बच्चे हमसे मिलते हैं, हमसे डिस्कस करते हैं अपने फ्यूचर गोल्स के बारे में, अपने फ्यूचर पर्सपेक्टिव के बारे में। And we have the mentors from the industry, from the fraternity who can really help you in terms of you know what should be your next best course of action. आप वो भी कर सकते हैं। एंड ऑफ कोर्स सिर्फ यही नहीं, आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटी स्टैंड अलोन बेसिस पे भी अवेलेबल होंगी। एक सजेशन मैं यहाँ और दे देता हूं जो बहुत हेल्पफुल मुझे रहा, शायद आपको भी उससे हेल्प मिले। आप कहीं ना कहीं इंडस्ट्री वेटरन्स और इंडस्ट्री स्पेशलिस्ट से भी बात कीजिए बच्चों। बहुत सारे आपके नोन में या आपके डायरेक्टली ना हो बट इनडायरेक्टली नोन में ऐसे होंगे जो कहीं ना कहीं ऑलरेडी आपकी फील्ड में जॉब कर रहे होंगे या रिलेटेड फील्ड में होंगे। उनके टच में आइए, उनसे बहुत सारी बातें कीजिए, उनसे बहुत सारा ज्ञान लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। जितना ज्ञान वो दे सकते हैं बच्चे, उतना ज्ञान आपको कोई और दे ही नहीं सकता, बिकॉज उनके पास रियल टाइम इंडस्ट्री पर्सपेक्टिव है to guide you as to what you should be doing. अब आते हैं बच्चे हमारे थर्ड और मोस्ट, uh, इंपॉर्टेंट थिंग पे, विच इज टाइमिंग क्या होनी चाहिए। सर मुझे कब करना है? अब अगर मैं टाइमिंग की बात करूं बच्चे तो there are two things to it. सबसे पहले वो चीजें जिनके लिए मुझे अभी वेट करना है। देखो 12th क्लास का रिजल्ट कैसे डिसाइड होगा, कैसे असेसमेंट होगा, इस असेसमेंट को कॉलेजेस कैसे देखेंगे, इसको प्रोफेशनल कोर्सेज कैसे देखेंगे, उनका क्या प्रोसेस रहेगा, एडमिशन का क्या प्रोसेस होगा एंड व्हाट नॉट, ये सारी चीजें इस समय अधर में हैं। इसीलिए इन चीजों के लिए हमें वेट करना ही पड़ेगा, हम और कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो ये चीजों की टाइमिंग अभी हमें क्लियर नहीं है। Better is to wait and watch. The second piece which is what we just spoke, कि वो चीजें जो हमें करनी है और उनका काम हमें अभी से शुरू करना है, वो चीजें हैं हमारा अपनी डायरेक्शन में दौड़ना, अपने ओरिजिनल प्लान पे वापस जाना, उससे रिलेटेड रिसर्च करना, उससे रिलेटेड असेसमेंट करना, उससे रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस को रीच आउट करना, उससे रिलेटेड इंस्टीट्यूशंस के पास जाना और उनकी रिसर्च करना। ये आज से शुरू हो जाना चाहिए। उन बच्चों के लिए जिनके पास ऑल्टरनेटिव प्लान ढूंढने की जरूरत आ गई है, उनकी ऑल्टरनेटिव प्लान प्लानिंग भी आज से शुरू हो जानी चाहिए। उन्हें सोचना शुरू कर देना है, मार्केट में पहुंचना और रिसर्च करना शुरू कर देना है। वेटरन्स के पास, इंडस्ट्री स्पेशलिस्ट के पास, कंसल्टेंट्स के पास उन्हें डिस्कशन शुरू कर देनी चाहिए, फोरम्स के साथ जुड़ना चाहिए। बॉस, एक चीज हमेशा ध्यान रखना, अपने आप इंफॉर्मेशन आप तक कभी भी नहीं आएगी। अपने आप तो सिर्फ डेटा आता है बच्चों के पास, इंफॉर्मेशन के लिए तो बच्चे जाना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। जितना अच्छा रिसर्च करोगे, जितनी अच्छी असेसमेंट करोगे, उतना अच्छा डिसीजन लोगे और उतनी अच्छी ग्रोथ पाओगे।
अब उन बच्चों की बात करें जिन्हें रिसर्च करनी है, तो बच्चों उसका टाइम भी अभी है। रिसर्च करने का टाइम इससे अच्छा हो ही नहीं सकता है जब मुझे और कुछ करना ही नहीं है सिवाय सिर्फ अपनी रिसर्च एंड, एंड असेसमेंट के कि मैं क्या स्टेप लूं जो मेरे को वहां लेके जाए जहां मुझे पहुंचना है। तो बच्चे जो पहले नहीं किया या पहले मिस कर दिया उसको अब मत मिस करो, वो रिसर्च प्रोसेस बिल्कुल और बिल्कुल शुरू करो ताकि आप इसमें और डिले किसी भी कारणवश ना करो। मैं इन सब के पेरेंट्स को, राम के और श्याम के दोनों को एक चीज़ बता देता हूं कि स्टूडेंट्स को, आपके, आपके, अ, किड्स को इसमें बहुत और बहुत हेल्प लगेगी आपकी। आपको पॉजिटिव रह के उन्हें मोटिवेट करना है, डायरेक्शनली उन्हें सपोर्ट देनी है और उन्हें ये डीमोटिवेशन, अ, वाले फेज में जाने से रोकना है और उन्हें हेल्प करना है in terms of really really getting them up to speed. इसमें आपका बहुत बड़ा सपोर्ट रहेगा and of course we teacher faculty, you know fraternity, we, uh, in terms of professionals in the industry are always there for it, but बहुत बड़ा रोल आपका खुद का भी होने वाला है। अब हम आते हैं, सर आपने इतनी सारी बातें करी, आपने बातें करी सर क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है, रिसर्च करो, अपनी असेसमेंट करो, अपना डायरेक्शन ढूंढो, अपने गोल समझो एंड what not, but क्या कोई अपॉर्चुनिटी या ऑप्शन आपने ड्रिल डाउन करी है जो आप हमें सजेस्ट कर सको, being the commerce veteran from the industry, जो आप हमें हेल्प कर सको, जो given the scenario we are in, given the ruckus we are in, in terms of you know the overall situation that is happening, we can really do and proceed with? Yes my friend, I do have an option and I really thought that आप उसको भी अपनी असेसमेंट के अंदर कंसिडर करो, उसको भी आप समझो, असेस करो, अंडरस्टैंड करो और उस पर भी रिसर्च करो in terms of you know would that be your right goal और नॉट। वो ऑप्शन है बच्चे ACCA। मैं अगर लेमनिश टर्म्स में बात करूं तो जैसे हमारी चार्टर्ड अकाउंटेंसी इंडिया में होती है, ऐसे ही हमारी ACCA भी इंडिया में होती है और ACCA is nothing but a chartered accountant of UK. जैसे इंडिया में चार्टर्ड होता है, ऐसे यहां का चार्टर्ड, यूके का चार्टर्ड अकाउंटेंट को हम ACCA कह देते हैं। और इसका फायदा सिर्फ ये है कि ये सिर्फ यूके का चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं हो जाता है, जस्ट बिकॉज कि ACCA की रिकग्निशन मोर देन 180 कंट्रीज में है, आप 180 कंट्रीज प्लस के अंदर रिकग्नाइज हो जाते हो as professional accountant, which is a big thing to have. And you know what, the good news is कि ACCA India में बैठ के ही हो सकती है, आपको ट्रैवल करने की या वीजा लेने की जरूरत नहीं है। You can register here, you can take coaching here, you can really prepare here, give exams here, get the training here and what not. ये सब कुछ यहीं बैठे हो सकता है। और सबसे बड़ी एडवांटेज जो ACCA स्टूडेंट्स को देता है वो ये देता है कि ये पूरा process right from registration to the coaching and to the exams, ये सारा कुछ आप अपने घर से कर सकते हो। आपको कहीं भी जाने की इस एनवायरनमेंट में जरूरत बिल्कुल नहीं है। Yes, my friend, everything and anything can happen right from your home. You can get yourself registered, you can get the coaching, and of course you can give the exam from home. ये अपॉर्चुनिटी एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है उन सब Students के लिए जिनका टाइम किसी कारणवश वेस्ट हो रहा है और वो चाहते हैं कि वो अपने गोल से ना हटें और अपनी ग्रोथ पाथ में पीछे ना हो। That is the reason, my friend, when this COVID thing came last time and when everything got shut and the exams were not happening of various professional courses, there were many Students who opted for ACCA and they really, really ran in this journey, and some of them are qualified ACCAs now. They really got the qualification in this COVID era when nothing was happening. है ना ये बिग न्यूज? बिल्कुल एक अपॉर्चुनिटी है बच्चे। मैं सिर्फ इसको एक अपॉर्चुनिटी की तरह कहूंगा, मैं ये नहीं कहूंगा सिर्फ यही अपॉर्चुनिटी है, बट एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है in terms of really thinking through that would this be your cup of coffee, because recognition standpoint से, स्कोप स्टैंड पॉइंट से इसका स्कोप वर्ल्ड वाइड इंक्रीज हो रहा है और इंडिया में मल्टीफोल्ड इंक्रीज हुआ है लास्ट कुछ ईयर्स में in terms of Job Opportunities that are being available. मैं अपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको ACCA global की वेबसाइट का लिंक भी दे रहा हूं, जहां पे आपको Job Opportunities के बारे में पता चलेगा कि कितनी तरह की Job Opportunities अब ACCA के लिए अवेलेबल हैं। बट आप इनको खुद भी गूगल कर सकते हैं in terms of you know what ACCA jobs are available in the market, और बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज भी अवेलेबल हैं जो आप देख सकते हैं in terms of you know what people have done right from class 12th when they have started pursuing ACCA and really qualified ACCA along with their graduation and became the working professionals. ACCA 11th और 12th में भी शुरू हो सकता है और बहुत सारे बच्चे करते हैं, बट जिन्होंने नहीं किया है ये अपॉर्चुनिटीज एटलीस्ट अब तो वो ले ही सकते हैं। हमारे पास ACCA का एक डिस्कशन फोरम भी है जहां पे आप हमसे जुड़ सकते हैं और ACCA से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी कंसर्न अगर आपका है या कोई भी क्वेश्चन अगर आपका है तो आप उसे रेज कर सकते हैं। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वो लिंक भी देता हूं ताकि आप हमारे साथ जुड़ सकें और आपके वो सारी क्वेरीज को हम रिजॉल्व कर सकें। what is acca से रिलेटेड हमारा एक डिटेल्ड वीडियो भी अवेलेबल है जो आपको ऊपर आई बॉक्स में मिलेगा, आप उसे देख सकते हैं। आप उसको देख के सब कुछ समझ भी सकते हैं in terms of you know what the ACCA is, और जैसा मैंने कहा आप हम तक तो रीच आउट कर ही सकते हैं। जिन बच्चों को इस क्वालिफिकेशन में और इंटरेस्ट है और इसके बारे में और वो जानना चाहते हैं तो हम कमिंग संडे, कमिंग संडे को एक वेबिनार के साथ भी आ रहे हैं एट दी 5:30 PM Indian standard time. आप हमारे साथ उस वेबिनार में भी जुड़ सकते हैं। वो फ्री वेबिनार है, आप अपने को, अपने फ्रेंड्स को और अपने पेरेंट्स को भी इनवाइट कर सकते हैं और आपकी जो भी क्वेरीज उसके अंदर हैं in relation to this qualification will be more than happy to help you out.
एट द एंड बच्चे, इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आप कौन सी फील्ड चुनो, इंपॉर्टेंट ये है कि आप अपनी रिसर्च पूरी कर लो। आप इस टाइम को खाली मत जाने दो अफसोस करने में, खुश होने में, राम बनने में या शाम बनने में। इंपॉर्टेंट ये है कि आपने सही स्टेप लेना है और सही स्टेप लेने के लिए जो काम करना है और जो डायरेक्शन चाहिए वो हम आपको दे सकें, वो आपको मिल सके, ताकि आप वहां पहुंच पाओ जहां आपको पहुंचना है। And that is the reason, my friend, it is very important to take the best use of time, and I hope this video was helpful in that regard. To see more videos of this kind and get more information like that, you can subscribe to our channel FinTram Global, and we will be coming up with many more videos like that. I'll see you again in the next video. Till then, this is Pankaj Dhingra signing off.